हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Idioms And Phrasal Verbs के पार्ट सिक्स लेकर आए हैं। तो बच्चों, अगर आपने पहले वाले पांच पार्ट नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल पर विजिट करके उन पार्ट फाइव को भी देख सकते हैं, जितने भी पार्ट और हैं Idioms And Phrasal Verbs के। तो बच्चों, आज का जो पहला इडियम है वो है to cut one short. Cut one short का मतलब होता है संक्षिप्त करना। कट वन शॉर्ट मतलब संक्षिप्त करना। देखिए बच्चों, कट, कट मीन्स कट या काटना जिसको बोलते हैं। शॉर्ट मीन्स आधा या शॉर्ट कह सकते हैं, ठीक है। तो आधा काट देना मतलब पूरा ना बताना, आधा ही बताना, तो उसको हम क्या बोलते हैं, कट वन शॉर्ट। याद रह जाएगा। नेक्स्ट देखिए, फार क्राई, दूर की बात। फार मीन्स होता दूर, तो याद रखना आसान है। और क्राई मीन्स होता चिल्लाना, तो दूर की बात, तो यहाँ से याद रखना आसान हो जाएगा। फार मीन्स क्या होता है, दूर, तो दूर की बात। Next, in high dudgeon. High means high, dudgeon से डैड, डैड, इसमें देखो दो वर्ड आ रहे हैं, डड और जन, तो इसको हम याद करेंगे डैड। तो हमारे जो डैड होते हैं, पिता होते हैं, उनका गुस्सा कैसा होता है, हाई होता है। याद करना आसान हो जाएगा कि हमारे जो डैड होते हैं उनका गुस्सा कैसा होता है, हाई होता है। तो याद करना आसान हो जाएगा, हमारे डैड में गुस्सा हाई होता है। काउज कम होम, बहुत समय के लिए। काउज क्या आते हैं, गाय। होम मीन्स क्या आता है, घर। तो गाय और घर याद रखो। अब इसको कैसे करना है कि हमारे घर पे ना गाय क्या है, बहुत समय के लिए है। मतलब बहुत समय के लिए क्या है कि कोई बंदा आया है, वो पूछ रहा है कि तुम्हारे गाय, तुम्हारे घर पे जो गाय है कितने समय के लिए, तो आप बोलोगे कि हमारे घर पे जो गाय है वो बहुत समय के लिए है। तो याद करना आसान हो जाएगा, काउज होम। तो नेक्स्ट देखिए, work against the time. Work क्या होता है, काम। टाइम मीन्स क्या है, समय, ठीक है। तो अगेंस्ट क्या आता है, समय के अगेंस्ट, मतलब कि समय के अगेंस्ट काम करना, मतलब बहुत तेज़ी से काम करना, मतलब टाइम ना लगाना। तो अगर हम दिन भर काम करेंगे तो क्या होगा, तेज़ी से करेंगे तभी क्या होगा, काम जल्दी हो पाएगा। या इसको ऐसे भी आ सकते कर सकते हैं कि पूरा काम, मतलब पूरा काम समय से पहले करने के लिए हमें बहुत तेज़ी से करना पड़ेगा। मतलब काम को समय से पहले पूरा करना है तो हमें काम को कैसा करना पड़ेगा, तेज़ी से करना पड़ेगा, और वो भी दिन भर में करना पड़ेगा। नेक्स्ट देखिए, हाफ हार्टेड। हार्ट, हार्ट क्या आता है, दिल। हाफ मीन्स क्या आता है, आधा, आधा दिल। तो देखो याद कैसे करेंगे, एक तो तो उत्साहित मतलब जो खुश रहता हो, निरुत्साहित क्या होगा, जो खुश ना रहता हो। तो आधे दिल वाले लोग क्या रहते हैं, हमेशा उत्स-, निरुत्साहित रहते हैं। अगर हार्टेड होता तो क्या हो जाता, उत्साहित। लेकिन यहाँ पे क्या आ रहा है, निरुत्साहित, मतलब हाफ आ रहा है तो हाफ का मतलब क्या आता है, आधा। तो आधे दिल वाले लोग क्या रहते हैं, हमेशा निरुत्साहित रहते हैं, मतलब खुश नहीं रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, to come clean, come clean, ईमानदार होना। ठीक है, अब इसको याद कैसे करेंगे, याद करने के लिए आपको बहुत ही आसान ट्रिक बताई जाएगी। अगर आप खुद बता सकते हैं तो आप बता, आप, आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप बता सकते हैं। अगर आपको कोई इसमें से ट्रिक आती है या आप बना सकते हैं तो आप खुद की भी बना सकते हैं, क्योंकि बच्चों हमारा यही मकसद है कि आपको अच्छे से ये याद करवा दिया जाए। देखो कम क्लीन, अब इसमें से हम उठा लेते हैं क्लीन को। कोई व्यक्ति है, अगर उसका दिल क्या है, क्लीन है, अगर किसी व्यक्ति का दिल क्लीन है तो वो क्या होगा, ईमानदार होगा। जिसका दिल क्लीन नहीं होगा तो वो क्या होगा, बेईमान होगा। हमें पता है ना, जिसका दिल साफ होता है, क्लीन होता है, तो वो क्या होगा, ईमानदार होगा। क्लीन का मतलब होता है साफ। तो याद कैसे करेंगे कि जिस व्यक्ति का दिल क्या होता है, साफ होता है, वो हमेशा क्या होता है, ईमानदार होता है। तो याद कैसे करेंगे, जिस व्यक्ति का दिल साफ होता है वो ईमानदार होता है। नेक्स्ट देखिए, keep in the dark. Keep means रखना, इन मीन्स में, देखना बच्चे रखो, रखना, इन मीन्स में, और डार्क होता है अंधेरे। तो किसी में रखना, अंधेरे में रखना। तो ये तो याद करना आसान हो गया, यहाँ पे दे भी रखा है। कीप का मीन्स क्या होता है, रखना, डार्क मीन्स अंधेरा, और इन मीन्स में। किस में रखना, अंधेरे में रखना। क्या होता है, keep in the dark. Salt of the earth, बहुत ही बढ़िया फ्रेजल वर्ब है ये, साल्ट ऑफ the earth. देखो याद करवाते हैं अब इसको।
साल्ट ऑफ the earth, ईमानदार व्यक्ति। अब आपको जब भी कोई ट्रिक याद करनी होती है तो उसको पहले सोचा करो भी वो कहना क्या चाहता है, उसके वर्ड्स में क्या मेंशन हो रहा है। तो देखो साल्ट, साल्ट क्या होता है? नमक। और अर्थ, अर्थ का मतलब होता है पृथ्वी, या हम कह सकते हैं पृथ्वी को हम दूसरे सेंस में भी बोल सकते हैं। जैसे अब हमारे भारत है तो हम क्या बोलते हैं, वो भी तो पृथ्वी ही है ना, तो उसको हम भारत माता बोलते हैं। तो भारत का नमक खाने वाला व्यक्ति क्या होगा? ईमानदार। अगर पृथ्वी का नमक खा रहा है तो वो क्या होगा, उस पृथ्वी के प्रति क्या होगा, ईमानदार होगा। जैसे कहते हैं ना कि तूने मेरा नमक खाया है तो तू मेरे लिए क्या है, ईमानदार बन, ईमानदार व्यक्ति है। तो कहता है ना मालिक मैंने आपका नमक खाया है तो मैं आपके साथ कभी भी गद्दारी नहीं करूँगा, मतलब ईमानदारी ही दिखाऊंगा। तो यार करना आसान हो जाएगा ना इससे। देखिए नेक्स्ट देखिए, arms, lay down their arms, समर्पण करना। ले डाउन होता है नीचे फेंकना, नीचे फेंकना। क्या फेंकना? आर्म्स होते हैं हथियार और देयर होता है हम अपने। तो यार करना ये आसान हो जाएगा कि अपने हथियार नीचे फेंकना मतलब क्या है। जैसे अभी अफगानिस्तान में हुआ, अफगानिस्तानियों ने क्या किया है, अपने हथियार फेंक दिए तालिबान के सामने, तो क्या कर दिया, अपने आप को समर्पण कर दिया है। तो याद करना कैसे करेंगे याद, कि अपने हथियार नीचे फेंक देना, समर्पण कर देना, जैसा अफगानिस्तान में अभी हुआ है, हाल ही में तालिबान ने किया है। तो नेक्स्ट देखिए, live from head to mouth. Live means रहना या जीवन व्यापन करना। लिव का मतलब रहना भी होता है और जीवन व्यापन करना भी होता है। फ्रॉम हेड टू माउथ, मुश्किल से गुजारा होना। देखो अभी मैंने क्या बोला, लिव मीन्स क्या था, गुजारा होना या रहना या गुजर बसर करना। तो हेड टू माउथ का मतलब है कि उसके हेड क्या है, सिर, और माउथ का मतलब मुंह। उसके सिर और मुंह होने के बावजूद भी वो कैसा रह रहा है, जीवन व्यापन कैसे कर रहा है, बड़ी मुश्किल से कर रहा है। तो देखो जैसे कहते हैं कि उसके हाथ पैर भी हैं फिर भी वो नहीं कमाता, बड़ी मतलब बड़ी मुश्किल से उसका गुजर बसर हो रहा है। क्यों? क्योंकि वो कैसा रह रहा है, अपने ढंग से रह रहा है, कमाता नहीं है, तो उसका गुजर बसर कैसा रहा है, मुश्किल से हो रहा है। तो याद कैसे करेंगे, याद करने के लिए आपको बता दिया है कि उसके सिर और मुंह होने के बावजूद भी उसका जो गुजर बसर है वो कैसा हो रहा है, बड़ी मुश्किल से हो रहा है। यहाँ पे सिर और मुंह भी कह सकते हैं, हाथ और पैर भी कह सकते हैं, तो आपको याद करना है जस्ट। नेक्स्ट देखिए, तो बच्चों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सब्सक्राइब कर लें अगर चैनल पे नए हैं, और लाइक ज़रूर करें क्योंकि लाइक से ही हमें पता लगता है कि आपको वीडियो कितनी अच्छी लगी है और कैसी रही है। और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लग रही है, इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखना है या नहीं रखना है, क्योंकि बच्चों इसके लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। और आपको एक चीज़ और बता दें, जब भी ये Idioms और Phrasal Verbs पूरे हो जाएंगे उसके बाद हम एंटोनिम्स और सिनोनिम्स शुरू कर देंगे और उसके बाद हम आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी करवाएंगे। इन तीन पार्ट से आपका 24 नंबर का 20 नंबर का काम आना ही आना है। तो बच्चों इसीलिए हम बार बार कह रहे हैं कि आप इनको पढ़ लीजिए। अगर आपने एक बार भी पढ़ लिया तो ये आपके आराम से क्लियर हो जाएंगे। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।